नमस्कार दोस्वों आप शुभी का बहुत बहुत श्वाकते दोस्वों आपका एक नया इतिहाश बनने वाला है कल यूग में पहली बार आपका हर्श अपना शच होगा प्रण दोस्वों आज की इस वीडियो में हम जो चार बाते बताने वाले हैं उन्हें बिल्कुल ही आपने यह बात तो शुने होंगे कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना वश पड़ता है जय दोस्वों इश्कमादेम्श में आपको यह नहीं जता रहें कि आपके कर्मों में दाग हैं आपके अंदर ही घौट हैं ताकि आपको यह चार बातों का ध्यान रखना होगा जय दो दोसों हम आप शिखुब बिता दें कि आपकी कर्म और आपकी अच्छे पुर्षात के वज़े से आपने जुनकाल में बहुत इंचायों को छोड़ शकते हैं लेकिन दोसों इस धरती पर आपकी जैसे शब लोग नहीं है जे दोसों आप जिस वातावरण में रहते हैं वहां क आपकी लोग की शोच और आपकी शोच में अंतर है जे दोसों और इसी कारण आपकी जुनकाल में आपको चार बातों का ध्यान रखना पड़ेगा जे दोसों हम आप शुक बिता दें कि आपकी अच्छे कर्म और पुर्षात अगर हर इंशान के अंतर रहता तो दोसों इस धर्ति पर दुशकर्म अत्याचार और भाष्टाचार जिसी चीजें उत्तपन ही नहीं होती अर दोसों इसी परकार आपके भी आजपोरऊ में आपके अगल बगल में आप जिसेतर में रहते हैं वहां के रहने वाली लोग की उरा आपशिलव होती है जे दोसों और मतलब उ के अंदर का उभाताय। जब आप उन्षेवारदालाब करते हैं तो दोस्तों आपके जुनकाल में उनके अवर्षी गनन होती है जह दोसों जिस प्रकार हम मंदिर में जाते हैं तो दोसों वहां का शुप एनरजी पैश्टिव इनरजी हमारे अंदर आते हैं जोच परकार हमारे शविट चिंताएं वहाँ पर खत्म हो जाते हैं यसी परकार धोसों आप अषिल में रहते हैं वहاں के लोगों के ओरा आप श्यंथर हैं इसलिए दोसों आपको अपने जुनकाल में आगी बढ़ने के लिए अपने जुनकाल में शुबलताओं को प्राप्त करने के लिए चार शालधानी अवाशी रखनी पड़ेगी जो कि दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप शुबी को बताने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो काफी महत पुन होगी आप इन बातों पर गौर करें शादे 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 इसमें जानेंगे कि आने वाले चार दिनों के अंदर आपकी जुनकाल में जो गर्वों की वीस्तिती होगी इनकरिशार आपके घर के महल में क्या क्या बदला होंगी पार्यों जुन में क्या क्या शुदार होंगी जो भी भगवान शिव के सच्छे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं। दोस्वों वीडियो को एक लाइक अवश कर दें और कमेंड बॉक्स में जैज शिव लिग कर भगवान शिव का स्पनान कर लें। भगवान शिव का खेषि भावन शिव का स्पनान कर लें। वही अच्छी चीजें आपकी जुनकाल में वाप शाती है क्योंकि यह तो प्रकृति का नियम है तो दोस्तों भगवान स्रीकिष्ण के बातों में अगर आपको शच्चाई लगी हो यह बातों को आप सुझपाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके दोस्तों बात करते हैं दोस्तों यह में प्रसतियां अतियनुकुल है कार्याशानी से संपन होंगे आपका अधिक्तर ध्यान श्वेंग के उपर ही केंद्रत रहेगा अपने भावी लक्षों के प्रती मेहनत तता सुन्जोदित धंग से कारी करने से काफी हद तक शफलता मि लेगी गर में किसी में नईदिकी मेहमानों के आने से भी कुछ वातारन बना रहेगा इसको प्रांदो से यह में अगर आपकी सावधनी लेकर बात करें तो दोस्तों यह में बहारी लोगों के साथ मिलती जुलती आपको थोड़ी सावधनी बरतनी चाहिए कुछ लोग पर ध्यान को केंदीरत रखें और इसको प्रांदो से यह में आपके लिए समय होंगे आपको बता दें आपको काम वक्त पर पूरा करने की कोसित करने होंगी आचानक से नई कामों की जिम्मेदारी पी आपके उपर बनी रहने के वज़श्य आपकी भागा दोड़ी भी हो सकती है लेकिन शबी काम आपके पूरे होने वाले हैं वीचारों में शरलता और रेकलता आने के उज़शे आपके दोवरा हुए शबी निरले उची थी शाबित होंगे और इसको प्रांदोस्तों यह समय आपको बता दें कि दोस्तों पारिवरिक तता शमाजिक अस्तर पर आपके उपर कुछ महत्मुन जिम्हेदारें आएंगी पेशा आने के साथ-साथ वह की इस्तिती बने रहेगी प्रंतु आर्थिक श्तिती एश में शंतुलित रहेगी कुछ नई दिकी लोगों के साथ पारिवरिक गेट टुगेदर भी हो सकती है शादी दोस्तों आर्थिक आपारें या प्रेश्मेर नियंतर रखे यह आपके यहाश्मेर के रिए भेतर होंगे इस्पर दौर कवर करे है और दोको ऑपतिकर साथ परkgति की तरफ आपके ध्यान रहें इसके वेक्तिक भमाद्त ईहां सकती है इसके साथ को बदा दें गाला श्मेर भी बनी रहेगी फिर भी शमवाद बनाई रखने की कोशिश करते रहें और इसको प्रांद दोसने यह शमए आपके लिए जो जम होंगे दोस्तों आपको बता दें कि आपकी विनमर और मदुर शुभाव के वज़शी लोग पिरिता आपकी बनी देगी कुछ पुराने मद वेदों का भी सब्सक्राइब करने से आपको आत्मिक शुक की भी प्राप्ति होगी और इसको प्रांद दोस्ते यह में शपनों की दुनिया में नौ रहें इन से बाहर आएं और हकीकत को समझ कर कारें जया दोस्तों यह आपके लिए बहतर सावित होंगे आपके कुछ निरले भी यह में गलत सावित हो सकते हैं इसका ध्यान रखें कुछ में आत्म मन्थन आप चिंतन और फिर मनन करने की कोशिश करें मनन करने में शमय लगाए यह आपके लिए यह में बहतर सावित होंगे और आपको बता दें कि आपको अपनी अपैक्छा के नुशार्ट शफलता भी प्राप सकता होगी भाई या फिर बहन के शाथ हो रहे विबादों के कारण मांसिक तकलिप का शामना भी आपको करना पड़ सकता है लेकिन अगर आप कोशिश करेंगी तो शमंद फिर से बहतर होंगी और इसको ब्रांदों से यह में आपकी लगन और हिम्मा द्वारा कोई अपरता के प्रति शमर्पन की भावना आपके लिए नए मार्ग यह में खोलने वाली है कोई पुरानी नकात्मक बाते हावी होने से आपके अंदर आत्मा भल में कुछ कमिया शक्ती है आपको बता दें कि अपनी महत्पुन चीजों का ध्यान श्वेंग रखें किसे अन्य पर विश समयोंगे आपको बता दें कि शहत से समयद बातों में अधिक जग रुगदा दिखाने के अशक्ता होंगी पुरानी बीमारी फिर शेत तकलीप देशकती है इसलिए दोस्तों अपने खान पान में बड़ा है पदलाव लाएं यह आपके लिए बैतर होंगी चाकर भी आपको कुछ बातों को अपने पक्ष में नहीं कर पाने के उजश्य आपके उपर तनाव भी यह में बढ़ सकता है लेकि दोस्तों यह में आपको धहर उर्श्यम का दामन थामती हुए आगे बढ़ना है क्योंकि आगे आपकी जोन में कई परकार की खुश्यों की प्राप्ती होने प्रदों ध्यान रखें कि कोई गोपनिये बाद भी उजागर हो शकती है पार्टनर्शिप कारियों के लिए श्रम यह में अनुकूल है और इसको प्रांद दोस्तों यह में आपको बता दे यह में वाश्याइक कारियों में मेहनत जादा और लाब कम की स्थिती भी रहश्य शक्ती है अगर कोई नया काम आर्म किया है तो परिशान होने के बजाए धेर और श्रम बना कर रखें धेरे धेरे परिश्ततियां अनुकूल हो जाएंगी किसी वरिश अनुभवी व्यक्ति की शिलाह पर आप आवश्य अमल करें यह आपके लिए यह में के लिए बहुत ही म करती होने से इनको एरी वेटने की अश्रम का भी लग रही है बैतर होगा कि दुसरों पर अधिक विश्वास ना करें और अपने कारियों पर श्रम होने की उम्मीद बन रही है नोकरी पेशा अधवाव वयशाय में किसी परकार का पेपर शमंदी गडबड़ी होने में दिक अगर आपके लव लाइफ को बात करें अर्थात आपके पारिवरिक जीवन की तो दोस्तों यश्व में घर का महौल सांती पून और खुश्णुमा बना रहेगा पती उपतने की बेच किसी मामुली से बात को लेकर कभी कभी नौक जोग भी होशकती है इसको परान दोस्तो यश्में आपके लव लाइफ की आपके प्रेम शमंद के लिए उस्व में आपको बता दें कि दोस्तों प्रेम शमंद्धों में आप जोरी स्मय कभी रहेगी दो सकती है किसी मामले में ज्यादा sécur ne Scholars You और Gowarण के विगए और इसको के प्रांद तोसे hebdoי आफे परेम आपके लव लाइफ के लिए आपको बता दें पती पत्नी की बीच उद्धिस समाजस बना रहेगा युआ वर्ग वर्थ के प्रेम शम्माओंद में शमी नश्ट ना करके अपने काम पर ध्यांद रहें यह आपके लिए बैतर होंगी और इसके उप्रांद उसमें अगर आपक यह आपके लिए आपके लिएक लेफ हमालग आपके लिए यह आपके लिए को हो भी फिए लेख।